मिडिल इस्ट में इस्राइल हमास की वज़े से हालात पहले ही खराब थे लेकिन अब सीरिया में इरानी दूतावास पर हुए हमले से हालात और जादा बिगड़ते जा रहे हैं सीरिया में इरानी दुतावास पर हुए हमले से इरान के साथ बड़े अधिकारी मारे गए थे जिसके बाद से ही इसरायल पर किसी बड़े हमले का खत्रा मंड़ा रहा है यहां तक कि अमेरिका ने भी इसरायल को अगाह कर दिया है अमेरिकी खुफिया इंटेलिजन्स का कहना है कि इसरायल पर किसी भी वक्त एक बड़ा हमला हो सकता है और इसी को देखते हुए पहले जर्मानी की लुफ्थांसा एरलाइन्स ने मिडिल इस्ट के लिए अपनी सभी उड़ानों को इस्थगित कर दिया है कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया कि इरान ने अपने हवाई शेत्र को बंद कर दिया है ऐसा इसरायल पर किसी बड़े हमले के मद्दे नजर किया गया है और अब रूस ने अपने नागरिकों को सलाह दी है कि वो मिडिल इस्ट की तरफ यात्रा ना करें इसको लेकर रूस के विदेश मंत्राले ने एक बयान भी जारी किया है जिसमें कहा गया है कि हम द्रड़ता पूर्वक रूसी नागरिकों को सलाह देते हैं कि वो सिर्फ बेहद ही जरूरी मामलों को छोड़ कर इस शेत्र में विशेश कर इसरायल, लेबनान और फिलिस्टीनी इलाके में यात्रा करने से बचे रूसी रक्षा मंत्राले का कहना है कि मिडिल इस्ट में हालात लगातार तनाफपूर्ण बने हुए हैं फिलिस्टीन इसरायल संगर्श के साथ-साथ लेबनान और इसरायल के बीच ब्लू लाइन आस्थिर बनी हुई है आपको बता दें कि इस पूरे घटना करम से पहले इरान के सुप्रीम लीडर आयातुला खामनेई ने एक बयान में कहा था कि इसरायल को सजा जरूर मिलनी चाहिए और उसके हमले के जवाब में उसे ये सजा मिलेगी इससे पहले न्यूस एजिंसी ब्लूमबर्ग ने भी एक अमेरिकी अधिकारी के हवाले से खबर दी थी कि इरान किसी प्रमुक मिसाइल या ड्रून के जरिये इसरायल पर जल्दी बड़ा हमला करवा सकता है यही बज़ा है कि अब रूस जर्मनी और ब्रिटेन ने मिडिल इस्ट के देशों को सयम बरतने की सलाह दी है इसको लेकर जर्मनी की विदेश मंत्री एना लेना बैरबाक ने इरानी विदेश मंत्री को जादा से जादा समय बरतने की सलाह दी है जिससे इलाके में संगर्ष और जादा ना बढ़े वहीं इसराइल का कहना है कि वो अपनी सुरक्षा के लिए तैारी कर रहा है लेकिन इरान ने संयुक्त राश्र को दो टूक कह दिया है कि वो सीरिया में इरानी दूतावास पर हुए हमले की पहले निंदा करे और हमले में शामिल लोगों कुछ सजा दिला है तभी यह जवाबी हमला रुक सकता है हाला कि इरान ने अमेरिका को यह संकेत दिया है कि वो इसराइल पर इस तरह से हमला करेगा जिससे उसका इसराइल के साथ सीधा जगड़ा ना बढ़े लेकिन इसराइल का कहना है कि अगर इरानी धर्ती से इसराइल पर सीधा हमला होता है तो इसराइल भी इरान पर सीधा हमला करेगा ये बात इसराइल के विदेश मंतरी योव गैलंट ने अमेरिकी रक्षा मंतरी आस्टिन लॉड को बता दी है और इन पूरे हालातों को देखकर ऐसा लगता है कि मिडिलीस्ट में युद्ध का एक और ज्वाला मुखी फटने वाला है